हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का अपना YouTube channel YRS Class में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सेट तीसरा। सेट तीसरे में मैंने आपको खंड का की बहुविकल्पी और अतिलघुत्तरी के सभी प्रश्न बता दिए थे। आज हम पढ़ेंगे सेट तीन का खंड खा, जो कि आपका रसायन विज्ञान है। प्रश्न नंबर पांच का का खंड है, निम्नलिखित में से एल्डिहाइड है। पहला ऑप्शन है मेथेनॉल, दूसरा ऑप्शन है मेथेनल, तीसरा ऑप्शन है एथेनॉल, चौथा ऑप्शन है एथेन। यानी एल्डिहाइड है कौन सा है? मेथेनॉल है या मेथेनल है या एथेनॉल है या एथेन है? तो प्यारे बच्चों, इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका दूसरा सही है, मेथेनल। यानी एल्डिहाइड क्या है? एक मेथेनल है। प्रश्न नंबर खाप से कह रहा है H two S O four के जलीय विलयन का पीएच मान होता है। H two S O four के जलीय विलयन का पीएच मान होता है। पहला ऑप्शन है जीरो, दूसरा ऑप्शन सात से कम, तीसरा ऑप्शन सात, चौथा ऑप्शन आपके सामने है सात से अधिक। तो प्यारे बच्चों, जो H two S O four के जो जलीय विलयन अर्थात जो उसका विलयन का पीएच मान होता है वो इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका दूसरा सही है, सात से कम। यानी H two S O four के जलीय विलयन का जो पीएच मान होता है वह आपका सात से कम होता है। कितना होता है प्यारे बच्चों? सात से कम होता है। बच्चों, प्रश्न नंबर पांच का गाखंड आपसे कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती है? पहला ऑप्शन आपके सामने Fe जिसे कहते हैं आयरन, दूसरा ऑप्शन आपके सामने है Zn जिसे कहते हैं जिंक या जस्ते के नाम से जानते हैं, तीसरा ऑप्शन आपके सामने Mg जिसे कहते हैं मैग्नीशियम, चौथा ऑप्शन आपके सामने है Cu जिसे कहते हैं कॉपर। तो कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती? इन चारों ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका चौथा सही है, कॉपर। यानी कॉपर धातु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित नहीं करती है, और जबकि आयरन, जिंक और मैग्नीशियम ये जो तीन तत्व हैं, ये तीनों तत्व हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती हैं। नंबर छह का काखंड आपसे कह रहा है, <clears throat> निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। आईयूपीएसी नाम international union of applied chemistry. पहला ऑप्शन आपके सामने यहां पर कह रहा है C H three C O O H, इसका हमें क्या लिखना है प्यारे बच्चों? आईयूपीएसी नाम लिखना है। प्यारे बच्चों, प्रश्न भी आपके सामने कह रहा था निम्नलिखित यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। पहला है C H three C O O H जिसे कहते हैं एस्टिक अम्ल कहते हैं, जबकि एस्टिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम होता है एथेनोइक अम्ल। दूसरा है एच सी एच ओ जिसे कहते हैं फॉर्मल्डिहाइड, और फॉर्मल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम होता है मेथेनॉल। <clears throat> तो प्यारे बच्चों, जो एस्टिक अम्ल होता है इसका आईयूपीएसी नाम होता है एथेनोइक अम्ल। एच सी एच ओ फॉर्मल्डिहाइड होता है और फॉर्मल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम होता है मेथेनॉल। प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर छह का खाखंड आपसे कह रहा है, बेकिंग सोडा बनाने की एक विधि तथा एक उपयोग लिखिए। यानी बेकिंग जो सोडा होता है इसको किस तरह से बनाया जाता है, क्या मिला करके, और इसका उपयोग कहाँ होता है वो आपको बताना है। प्यारे बच्चे, प्रश्न कह रहा है बेकिंग सोडा बनाने की एक विधि तथा एक उपयोग लिखिए। तो इसका उत्तर आपके सामने है। तो सबसे पहले हम काले पेन से हेडिंग करके लिखेंगे बनाने की विधि। इसमें लिखेंगे यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्र विलयन में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड, जिसका सूत्र होता है सी ओ टू, प्रवाहित करने पर प्राप्त होता है। यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्र विलयन में, सांद्र का मतलब प्यारे बच्चों गाढ़ा होता है, सांद्र विलयन में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड प्रवाहित करने पर आपका बेकिंग सोडा प्राप्त होता है। समीकरण यूं आपके सामने बताया जा रहा है। Two N A O H, N A O H क्या है कि आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है। सी ओ टू जिसे कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, अर्थात जब सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया हम कार्बन डाइऑक्साइड किससे कराते हैं तब बनता है N A two C O three, जिसे कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। और सोडियम कार्बोनेट बनने के साथ आपका जल भी बनता है। जल का सूत्र होता है एच टू ओ। जबकि जब हम सोडियम कार्बोनेट की क्रिया जल और कार्बन डाइऑक्साइड से कराते हैं तब बनता है two N H C O three, जिसे कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। यानी सोडियम बाइकार्बोनेट का अणुसूत्र क्या होता है एन एच सी ओ थ्री। तो इसका एक उपयोग भी बताना है, तो इसके उपयोग में हम लिखेंगे रोगी रंगत पाने के लिए बेकिंग सोडे का उपयोग किया जाता है। तो प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर छह का प्रश्न नंबर गा खंड आपसे कह रहा है सफाई की साबुन की सफाई प्रक्रिया की क्रियाविधि समझाइए। तो प्यारे बच्चों, प्रश्न आपसे कह रहा था साबुन की सफाई प्रक्रिया की क्रियाविधि को समझाइए। तो इसका उत्तर आपके सामने है। इसमें हम लिखेंगे नीली पेन से, जल में साबुन घोलकर कपड़े धोने पर साबुन के अणु मिसेली संरचना तैयार करते हैं, जहां साबुन के अणु का एक सिरा मैल की ओर तथा आयनिक सिरा बाहर की ओर होता है। इससे पानी में इमल्शन बनता है। इस प्रकार साबुन का मिसेल मैल को पानी में घोलने में सहायता करता है और हमारे कपड़े को स्वच्छ करते हैं।
प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर सात का का खंड आपसे कह रहा है, क्या होता है जब, क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए। पहला आप, पहला नंबर आपके सामने है, जिंक चूर्ण को तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से मिलाया जाता है, यानी जब हम जिंक अर्थात जस्ते की क्रिया तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से कराते हैं तब क्या बनता है। दूसरा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड को जल में घोला जाता है, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया जब जल से कराया जाता है तब क्या बनता है। केवल आपको रासायनिक समीकरण लिखना है। चलते हैं इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने अच्छे तरीके से बताते हैं। प्यारे बच्चे, प्रश्न कह रहा है क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण दीजिए। पहला है, जिंक चूर्ण को तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से मिलाया जाता है। समीकरण आपके सामने है, इसमें हम लिखेंगे Zn plus H two S O four, यानी Zn क्या है, जिंक है, जिसे हम जस्ते के नाम से भी जानते हैं। H two S O four क्या है, एक आपका तनु सल्फ्यूरिक अम्ल है। तनु का मतलब पतला, सांद्र का मतलब गाढ़ा, यानी जब हम जस्ते की क्रिया, जब जिंक क्रिया तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से कराते हैं तब बनता है Z N S O four, जिसे कहते हैं zinc sulphate, plus H two जिसे कहते हैं हाइड्रोजन गैस। यानी जब जिंक क्रिया हम तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से कराते हैं तब Z N S O four बनता है, जिसे हम जिंक सल्फेट के नाम से जानते हैं, और हाइड्रोजन गैस भी निकलती है। ये जो अभिक्रिया है, ये अभिक्रिया जो है विस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि Zn ने हाइड्रोजन को विस्थापित करके SO4 से क्रिया कर लिया, अर्थात ZnSO4 बना लिया और हाइड्रोजन गैस यहाँ से बाहर निकल गई। दूसरा आपसे कह रहा है सोडियम ऑक्साइड को जल में घो-, घोला जाता है। समीकरण आपके सामने किसमें है, Na2O plus H2O, अर्थात जो Na2O है ये सूत्र होता है सोडियम ऑक्साइड का, जबकि जो H2O है ये सूत्र होता है जल का। यानी जब सोडियम ऑक्साइड की क्रिया हम जल से कराते हैं तब आपका NaOH दो संतुलित करने के लिए होता है, NaOH बनता है, जो कि NaOH को हम कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड। यानी जब सोडियम ऑक्साइड की क्रिया जल से कराया जाता है तो प्यारे बच्चों बनता क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसका सूत्र होता है NaOH। प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर सात का खाखंड आपसे कह रहा है धातु तथा अधातु में भौतिक गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट कीजिए। प्यारे बच्चों, प्रश्न कह रहा है अभी आपके सामने धातु तथा अधातु में भौतिक गुणों के आधार पर अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इसके उत्तर में हम एक तरफ लिखेंगे धातु, दूसरे तरफ लिखेंगे अधातु। इन दोनों में क्या डिफरेंट है उसको हम आपको अच्छे तरीके से समझा रहे हैं। नंबर एक, इसमें हम लिखेंगे इसमें विशेष प्रकार की चमक होती है, यानी जो आपका धातु होता है वो क्या होता है, वो आपका चमकता है। जैसे क्या होगा, सोना चांदी, ये सब चमकता है ना, तो ये सब क्या है, आपके धातु हैं।
अधातु में पहला नंबर पर आता है आपका, इसमें धातुओं जैसी चमक नहीं होती। धातु चमकते हैं लेकिन अधातु चमकते नहीं हैं, अर्थात जो अधातु होती हैं वह चमकती नहीं हैं। धातु में दूसरा स्थान आपका है, यह आघात वर्ध एवं तन होते हैं, अर्थात इसका मतलब कहने का यह है जो आपके धातु होते हैं इसे हम पीट करके चादर के रूप में जिस रूप में चाहे उसे गला करके बना सकते हैं। जबकि जो अधातु में दूसरा स्थान है, यह आघात वर्ध तथा तन नहीं होते हैं, बल्कि भंग, बल्कि भंगुर होते हैं, यानी जो आपके अधातु होते हैं इनको हम पिघला करके बना नहीं सकते हैं कोई दूसरी वस्तु। और ये क्या, क्या है? भंगुर है। भंगुर का मतलब क्या होगा प्यारे बच्चों? कमजोर है। अधातु क्या है? कमजोर है। किसकी तुलना में? धातु की तुलना में। धातु चमकदार होते हैं, अधातु चमकदार नहीं होते हैं। धातुओं में आघातवर्ध एवं तन्यता का गुण पाया जाता है, जबकि अधातु में आघातवर्ध या तन्यता का गुण नहीं पाया जाता है, जबकि अधातु भंगुर होते हैं। तीसरा है, या उष्मा एवं विद्युत का सुचालक है, होती हैं, यानी जो आपका धातु होती है या उष्मा का या उष्मा का एवं विद्युत का सुचालक होती है। सुचालक का मतलब यह होता है धातु में हम करंट प्रवाहित कर सकते हैं, धातु में हम करंट प्रवाहित कर सकते हैं, धारा प्रवाहित कर सकते हैं। जबकि अधातु में उष्मा का कुचालक होती है। कुचालक का मतलब यह होता है ऐसी वस्तु, ऐसे पदार्थ जिसमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित न किया जा सके। यानी जो आपका धातु होते हैं ये क्या होते हैं आपके? उष्मा का कुचालक होते हैं, जबकि धातु उष्मा का सुचालक होता है। धातु में चौथे स्थान पर आपके सामने बताया जा रहा है या ठोस होती है। धातु क्या होता है? ठोस होता है। यदि हम धातु से आप पर चोट मारे आपको चोट लग जाएगी। अधातु में चौथे स्थान पर है या ठोस एवं गैस होती है। अधातु भी क्या है? एक आपका ठोस भी होता है, गैस भी होता है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं इस खंड खा का जो आपका सेट नंबर तीसरा है, इसमें बहुविकल्पी और अतिलघुत्तरीय जितने प्रश्न हैं वो सभी प्रश्न आप समझ गए हैं। यदि यह वीडियो आपको समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाला वीडियो आप तक आसानी से पहुंचता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.